Shit, smoke my back, smoke my.
Hello guys, कैसे हैं आप सब लोग। आप सबको मेरे चैनल technologyhere में खुश आमदीद। आज इस तरह का स्टेटस बनाने के लिए जो इस टाइम पे टिकटॉक और इंस्टाग्राम पे बहुत ट्रेंडिंग में है, उसके लिए एक ऐप की ज़रूरत है। इस ऐप का नाम है Alight motion. Alight motion आप अगर प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है, अगर विदाउट वाटर मार्क डाउनलोड करना है तो आप मुझे कमेंट करें, मैं आपको फ़ौरन वीडियो का सॉरी ऐप का लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। नीचे देखें प्रोजेक्ट वाला ऑप्शन यहाँ पर नज़र आ रहा है, यहाँ पर आपने क्लिक करना है। यहाँ पर इस तरह से आपने एक बीट मार्क होगा लिंक, उसे आपने क्लिक करके ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद यहाँ पे मीडिया पर क्लिक करेंगे, यहाँ से आपने अपनी इमेज ऐड करनी है। उस लिरिक्स के आगे पर थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, फिल टू कंप्रेसिंग एरिया पे क्लिक करेंगे, जहाँ बीट मार्क लगा हुआ है वहाँ पे कट करेंगे। इस तरह से देखें ये नीचे वाला ऑप्शन है, इस पर आपने क्लिक करके बीट मार्क एक इमेज आपने कट कर देनी है। फिर प्लस पे क्लिक करना है, फिर मीडिया पे क्लिक करना है और फिर से एक इमेज ऐड करनी है। फिर नेक्स्ट बीट मार्क तक इसे फिल टू कंप्रेसिंग एरिया पे क्लिक करके यानी कि मुकम्मल स्क्रीन पे करने के बाद इसे यहाँ पे कट कर देंगे। ओके, फिर एक दफ़ा क्लिक करेंगे, फिर मीडिया पे क्लिक करेंगे, फिर इमेज ऐड करेंगे। इस तरह से जितने हमारे यहाँ पे बीट मार्क लगा हुआ है, आपने सेम इसी तरह से बीट मार्क के मुताबिक अपनी इमेज ऐड यहाँ पे कर लेनी है। और यहाँ पे देखें फुल करने के बाद कोशिश क्या करें, जितनी हो सके इमेज आप अपनी एच डी क्वालिटी में अपलोड करके इस्तेमाल क्या करें, ताकि जो हमारा स्टेटस हो वो अच्छा और खूबसूरत बने। यहाँ तक आपने सारी इमेज ऐड कर लेनी है। अब देखें नीचे यहाँ पे जहाँ पे स्टार्ट हो रहा है ना, वहाँ पे एक और एक इमेज ऐड करनी है। इसे फिल टू कंप्रेसिंग एरिया पे क्लिक करेंगे, ओके करेंगे। इसे पकड़ के आप नीचे ले जाएंगे जहाँ तक हम इनका देखिए ये लगे हुए ना दोनों, ये ब्लू कलर के बैकग्राउंड, इस यहाँ तक हमने अपनी इमेज ऐड करनी है। यानी कि जो हमने यहाँ पे वो इंपोर्ट किया हुआ है ना कलरफुल वाला, उसकी बैक नीचे आ जाए। ये देखें सॉन्ग के ऊपर और इन दो बैकग्राउंड के पीछे ये वाले हमारी इसकी बैकअप के आ गई। ये जो हमारा ये देखें स्टेटस लगा हुआ है। और यहाँ पे हमने इमेज जितनी थी वो भी हमने ऐड कर दी। अब हम जाएंगे शेक इफेक्ट में, यहाँ से इफेक्ट है ये वाला पहले वाला, इसे ऐड करेंगे। ठीक है, इस पर क्लिक करेंगे, नीचे ऑप्शन नज़र आ रहा है इफेक्ट है, उस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर थ्री डॉट पे क्लिक करके कॉपी इफेक्ट कर लेंगे। फिर बैक करेंगे दोबारा से, जो हमारा जिस पे हमने इमेज अभी ऐड किए हैं उस पर जाएंगे बीट मार्क वाले प्रोजेक्ट में। अब जहाँ पे देखें हमने एक इमेज ऐड की, इससे आगे एक इमेज इमेज स्टार्ट हो रही है ये वाली, इस पर क्लिक करके इसे थ्री डॉट इफेक्ट पे थ्री डॉट पे फिर पेस्ट, फिर बैक करेंगे। देखिए इसमें देखें इफेक्ट वो वाला ऐड हो गया जो हमने किया था। फिर इस पर इमेज पे क्लिक करेंगे, थ्री इफेक्ट पे, फिर पेस्ट, फिर क्लिक इफेक्ट पे, फिर थ्री डॉट पे, फिर पेस्ट। यानी कि ये वाला जो पहला इफेक्ट है ना, आपने इतने कर लेना है जहाँ तक एक इमेज जो बड़ी इमेज ना आ जाए। पहले एक इमेज तक जहाँ पे हमारी छोटी इमेज है उन सब पे हमने ये वाला इफेक्ट सेम ऐड कर देना है। ये देखें ये बड़ी इमेज आ गई, इस पर हमने चेंज इफेक्ट करना है। बैक करेंगे, इफेक्ट लेके आएंगे दोबारा से शेक इफेक्ट वाले ऑप्शन में जाएंगे।
ये दूसरा वाला इफेक्ट है, ये ऐड कर लें इफ़ेक्ट पे, फिर थ्री डॉट पे, फिर कॉपी इफ़ेक्ट, फिर बैक करेंगे। अब जाएंगे उस बड़ी इमेज को जो हमने इमेज छोड़ी थी उस पर ये वाला इफेक्ट ऐड करेंगे। ये देखें, इसे आगे लेके जाएं, नीचे करने के बाद पहले छोटी जितनी इमेज थी उसमें हमने चेंज इफेक्ट किया था, फिर थ्री देखें बड़ी इमेज है, इफेक्ट पे, फिर थ्री डॉट पे, फिर पेस्ट, ओके कर दें, बैक करेंगे। अब देखें अब फिर से छोटी इमेज स्टार्ट हो रही है, तो इसमें आप चाहें तो यही इफेक्ट ऐड करें या फिर दूसरा जो तीसरा हमारी इमेज पे दिया हुआ है, दिखा दूँ अभी आपको। एक दो तीन, यहाँ पे मैंने तीन इफेक्ट यहाँ पे आपको प्रोवाइड किए हुए हैं। फिर तीसरा इफेक्ट क्लिक करेंगे, इफेक्ट पे जाएंगे, थ्री डॉट पे, फिर इसे भी कॉपी कर लेंगे, बैक जाएंगे। यानी कि सिर्फ आपने छोटी इमेज, जितनी हमारी छोटी इमेज दी हुई है ना, उन पे पहली इमेज पे मैंने छोटी इमेज पे ऐड किया था, फिर मैंने बड़ी इमेज पे दूसरा दूसरे नंबर वाला इफेक्ट ऐड किया था। अब तीसरे इमेज पे ये देखिए, बड़ी इमेज छोड़ने के बाद ये थ्री डॉट, ये पेस्ट, वो दूसरा इफेक्ट ऐड करने हैं। फिर इस पर क्लिक करेंगे, दूसरी इमेज इफेक्ट पे क्लिक, थ्री डॉट पे, फिर पेस्ट, फिर इमेज पे क्लिक, इसे देखें इस इमेज पे क्लिक करेंगे, फिर आगे इमेज आ रही है, देखें इफेक्ट पे, थ्री डॉट पे, फिर पेस्ट कर दें। अब इस इमेज पे चेंज कर देंगे इफेक्ट दोबारा से, फिर छोटी इमेज पे आप देखें करता हूँ दोबारा पेस्ट, उस पर हमने चेंज इफेक्ट करना है, वही पहले वाला इफेक्ट लगाना जो पहले बड़ी इमेज पे हमने ऐड किया था। इसी तरह जितने भी हमारे इफेक्ट हैं उससे आपने सेम इसी तरह से ऐड कर लेना और मेरी वीडियो को भी लाइक एंड सब्सक्राइब कर दें। ऊपर शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करके इस वीडियो को एक्सपोर्ट करेंगे।